हेलो एवरीवन, क्या आपने कभी सोचा है कि जब भी आप अपना ब्लड टेस्ट कराते हैं हमेशा CHOLESTEROL लेवल्स इतने हाई क्यों आते हैं? ऐसा क्या होता है कि इतनी मेहनत के बाद भी आपके ट्राइग्लिसराइड्स और CHOLESTEROL हमेशा इतने बढ़े हुए रहते हैं, जिसकी वजह से अधिकतर डॉक्टर आपको मेडिसिन भी प्रिस्क्राइब करते हैं और अल्टीमेटली आपको CHOLESTEROL की भी मेडिसिन लेनी पड़ती है। आप सभी को नमस्कार, मेरा नाम मनी है और मैं सीनियर डाइटिशियन हूँ। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसको सब्सक्राइब कीजिए, नीचे दी गए बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ये वीडियो जरूर शेयर करिए, क्योंकि हमारा जो मेन मकसद है वीडियो बनाने का वो ये है कि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अवेयरनेस पहुंचा पाए, कैसे वो अपने आप को healthy रख सकते हैं ये उनको बता पाए, दवाइयों से वो कितने अच्छे से अपने आप को बचा सकते हैं ये भी हम बताएंगे। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आज हम इस बारे में बात करेंगे कि CHOLESTEROL होता क्या है, आखिर कैसे ये हमारी बॉडी में इतना बढ़ जाता है और इसकी बढ़ने से हमें क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं। पर सबसे जरूरी बात डाइटिशियन के तौर पर मैं बताना चाहूंगी कि कैसे इसको आप कंट्रोल में रख सकते हैं बिना किसी दवाइयों की मदद के। तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि WHO की रिपोर्ट्स के regarding, that is World Health Organization, 17.9 million लोगों की डेथ सिर्फ और सिर्फ हार्ट अटैक की वजह से हुई है, जिसका एक सबसे बड़ा कारण है CHOLESTEROL. एक जो छोटा सा वर्ड है जिसको हम बहुत आसानी से बोल देते हैं, लेकिन ये जानलेवा है। कब आपकी जान को खतरा हो जाए इसके बढ़ने से आपको नहीं पता चलेगा। तो दोस्तों, CHOLESTEROL एक fat-like substance होता है जो हमारा liver बनाता है। और सबसे बड़ी इसकी खासियत ये होती है कि कुछ विटामिन यानी कि कुछ फैट सॉल्युबल विटामिन जैसे vitamin A, vitamin D, E और विटामिन के, उसको बनाने में ये मदद करता है। साथ में हमारी बॉडी के सेल्स और hormones को भी बिल्ड करता है। लेकिन जैसे बोला जाता है किसी चीज की भी अति खतरनाक होती है और वो अच्छी नहीं होती। सिमिलरली CHOLESTEROL का भी बढ़ना खतरे से खाली नहीं है। मैं आपको बताना चाहूंगी कि दो टाइप के CHOLESTEROL होते हैं। एक होता है LDL, that is low density lipoprotein, और एक होता है HDL, जिसको हम बोलते हैं हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन। जो LDL होता है इसको हम बैड CHOLESTEROL के नाम से भी बोलते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी के लिए ये अच्छा नहीं होता। अधिकतर लोगों की रिपोर्ट्स में ये देखा जाता है कि LDL के लेवल ज्यादा और HDL के लेवल कम होते हैं, बल्कि असल में ऐसा उल्टा होना चाहिए, LDL कम और HDL ज्यादा होना चाहिए। यदि आपकी बॉडी में LDL की मात्रा ज्यादा है तो वो कोरोनरी हार्ट डिजीज यानी कि CAD, heart attack, strokes, clogged arteries जैसी बीमारियों को भी पैदा कर सकता है। तो आइए अब ये बात करते हैं कि CHOLESTEROL क्यों बढ़ता है, आखिर क्या वजह है जिसकी वजह से हमारा CHOLESTEROL लेवल बढ़ा हुआ आता है। तो इसका एक सबसे पहला रीजन है हमारा फिजिकल वर्कआउट। सबसे पहला एक रीजन ये होता है कि अधिकतर लोगों का जो आजकल लाइफस्टाइल है वो सिडेंटरी लाइफस्टाइल है, ज्यादा उनकी सिटिंग की जॉब है या शायद वो इतना वर्कआउट करना चाहते नहीं है, जिसकी वजह से CHOLESTEROL की बढ़ने की मात्रा हो सकती है।
दूसरा रीजन है कि हो सकता है कि आपको diabetes, ब्लड प्रेशर या फिर हाइपरटेंशन जैसी कोई प्रॉब्लम हो, हो सकता है कि कोई हार्ट डिजीज आपको हो। अगर ऐसी कोई कॉम्प्लिकेशंस आपको होती हैं तो इसकी वजह से भी दोस्तों आपका CHOLESTEROL लेवल एक हायर साइड पे आ सकता है। तीसरा रीजन है आपका बीएमआई कितना है, that is body mass index. BMI अगर आपका ओवरवेट या फिर ओबीज की कैटेगरी में है, यानी कि अगर आपके शरीर में मोटापा ज्यादा है, तो ये भी अल्टीमेटली आपके CHOLESTEROL लेवल्स को बढ़ाएगा। तो चौथा रीजन है कि आप अपनी diet को ठीक से फॉलो नहीं करते हैं। हो सकता है कि आपके खाने पीने में कुछ ऐसे खाने पीने का आइटम इंक्लूडेड हो, जैसे कि समोसा, पैटी, कुछ भी Fried या फैटी आइटम, ज्यादा तला भुना, बाहर का ज्यादा खाना, इस वजह से भी हमारा CHOLESTEROL लेवल बढ़ता है। और पांचवा रीजन होता है स्ट्रेस। अगर ये सब कुछ आप अपना diet और फिजिकल एक्टिविटी बहुत अच्छे से फॉलो कर रहे हैं लेकिन स्ट्रेस बहुत ज्यादा लेते हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं आपके CHOLESTEROL लेवल्स को बढ़ाएगा। तो आइए अब बात करते हैं कि कैसे हम घर के कुछ कुछ रेमेडीज से हम ये सारे अपने CHOLESTEROL के लेवल्स को कंट्रोल में रख सकते हैं, अपनी बॉडी को बहुत ज्यादा अच्छे से healthy बना सकते हैं। तो इसका एक सबसे पहला उपाय है, अपनी बॉडी में आप फाइबर रिच इंग्रेडिएंट्स को, फाइबर रिच फूड्स को ऐड कीजिए। फाइबर बोला जाता है कि एक स्पॉन्ज की तरह काम करता है जो कि CHOLESTEROL को चिपका लेता है, जिससे कि CHOLESTEROL लेवल हमारी पूरी बॉडी में सर्कुलेट नहीं हो पाता। जिससे कि आप फाइबर रिच फूड्स में जैसे कि ओट्स है या फिर बीन्स है, Apple है, Pear है, ये कुछ ऐसी चीजें हैं यानी और दालें भी हैं जो ऐड करके आप अपने फाइबर को ज्यादा बढ़ा सकते हो बॉडी में और अल्टीमेटली अपने CHOLESTEROL को भी कंट्रोल में ला सकते हो। दूसरा फैक्टर होता है अपनी बॉडी में आपको ओमेगा 3 रिच food आइटम्स भी ऐड करने हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ओमेगा 3 फूड्स में क्या क्या आता है, तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप फिश ले सकते हैं जैसे कि सैल्मन या फिर टूना। इसके अलावा जो वेजिटेरियंस होते हैं उनके लिए आलमंड्स यानी कि बादाम, अखरोट, ऑलिव ऑयल या फिर सोयाबीन ऑयल भी बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगा ओमेगा 3 को बढ़ाने में। तीसरा हमारा होता है आंवला। आंवला एक बहुत अच्छा सोर्स होता है विटामिन सी का। तो अगर आप आंवला डेली लेते हैं, अगर आप उसको कच्चा ले सकते हैं यानी कि रॉ ले सकते हैं तो उससे बेहतरीन तो कुछ भी नहीं है। लेकिन अगर वो आपके लिए पॉसिबल नहीं है तो आजकल मार्केट में आंवला जूस अवेलेबल है या फिर वो आप घर पे भी बना सकते हैं। अगर आपको वो भी नहीं लेना तो आंवले को मुरब्बे के फॉर्म में ले सकते हैं, जिसमें ध्यान रहे ज्यादा आपको शुगर ऐड नहीं करनी। और अगर आप डायबिटिक हैं तो कोशिश कीजिए उसको बिना शुगर के बनाने की, या आंवले के अचार को आप भी ले सकते हैं अपनी diet में। इससे आपका LDL यानी कि जो बैड CHOLESTEROL है उसकी मात्रा बहुत अच्छे से रिड्यूस होती है।
इसके अलावा डेली अगर आप 15 से 20 मिनट केवल अपने आप को देते हैं, अपनी हेल्थ को देते हैं, तो ये इन फ्यूचर आपकी बहुत मदद करेगा। आपको हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम होने के भी चांसेस कम हो जाएंगे, साथ ही साथ में आप अपनी इससे इम्यूनिटी को भी बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो और इन्फॉर्मेशनल लगी हो तो प्लीज इस पे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए और हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहे, ऐसे ही हमें प्यार देते रहिए। Thank you.